Welcome to my YouTube channel online mast classes. आप सब देख रहे हैं online mast classes. आज के इस वीडियोज़ में हम आप सबको Annual examination 2022 class_11th subject Hindi का ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव प्रश्न से रूबरू कराने वाला हूँ। यही प्रश्न आपके एग्जाम में आने वाले हैं। फुल मार्क 100 नंबर का है, 100% यही प्रश्न आपके एग्जाम में रहेंगे। इसमें मैं आपको ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों प्रश्न दिखाऊंगा, ऑब्जेक्टिव का आंसर्स भी बताऊंगा और सब्जेक्टिव क्वेश्चंस दिखा दूंगा ताकि आप लोग उसका तैयारी कर लें। तो शुरू करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं सबसे पहले आप लोग फटाफट लाइक कर लें, है ना, वीडियो को ज़रूर लाइक कर दें। और जो online mast classes पर पहली बार आए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब करके बगल का बेल आइकन भी क्लिक करें ताकि इस तरह के लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप सबको मिलता रहे। तो आइए मेरे प्यारे शेर और शेरनियों, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन से शुरू करते हैं जो परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आज का पहला देखिए है कि अपने द्वारा चुने गए सही विकल्प को चिन्हित करना है। वियतनाम की मशहूर नदी नाम, तो इसमें आपका क होगा रेड रिवर। दूसरा है बेजोड़ गायिका के लेखक, तो कुमार गंधर्व, है ना, दो का ख होगा। भोगे हुए दिन की विद्या की रचना है, तो तीन का आपका क हो जाएगा कहानी। चार नंबर है कि प्रेमचंद का मूल नाम क्या है, तो प्रेमचंद का मूल नाम धनपत राय, चार का क सही है। पाँच नंबर आपका सवाल है लक्ष्मीबाई कहाँ की रानी थी, तो ये झांसी की रानी, बहुत इजी प्रश्न है। हाथ मलना मुहावरे का अर्थ, तो पछताना। सात सिक्का बदल गया किनकी लिखी कहानी है, तो कृष्ण सोबती, आपका ख हो जाएगा। चलचित्र के लेखक कौन है, तो सत्यजीत रे, आपका आठ का ख हो जाएगा। नौ देखिए रेणु का दूसरा उपन्यास कौन सा है, तो उसका नाम है परती परी कथा, नौ का क है। दस है गांव के बच्चों की शिक्षा पाठ किस प्रकार का है, तो ये विचारोत्तेजक है, दस का क सही है। आगे देखिए ग्यारह पृथ्वी, पृथ्वी शब्द का संधि विच्छेद, तो पृथ्वी प्लस इस मिलके पृथ्वी। बारह है निम्न में कौन शुद्ध है, तो ये परीक्षा जो लिखा हुआ है ना एकदम शुद्ध है, आपका ये हो जाएगा। आगे नगर शब्द क्या है, तो नगर जो है आपका तेरह में जो पूछा है वो पुल्लिंग है। आगे देखिए चौदह विनय शब्द में उपसर्ग क्या है, तो इसमें क हो जाएगा वी। पंद्रह है सौभाग्य शब्द का विलोम, तो दुर्भाग्य हो जाएगा। लक्ष्मीबाई की रानी थी झांसी बाई, झांसी की, सोलह का ख हो जाएगा। भोगे हुए दिन के प्रमुख पात्र कौन है, तो शानदा साहब, सत्रह का क सही है। अठारह साहनी किस पाठ की प्रमुख पात्र है, तो सिक है ना, इसमें सिक्का बदल गया। आगे है रेणु को आधारित कौन सी उपन्यास पर फिल्म बनी? तो तीसरी कसम, है ना, आपका ग सही है। सूर्य नामक पाठ के लेखक कौन है? तो इसमें हरिशंकर परसोई, बीस का ग होगा। इक्कीस है दिगंबर शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? तो दिक प्लस अंबर मिल के हो गया दिगंबर, इक्कीस का क है। बाईस है विकास शब्द का विशेषण, तो विकसित हो जाएगा, बाईस का ख। तेईस है निम्न में शुद्ध कौन सा है? तो ये तत्व जो लिखा हुआ है शुद्ध शब्द है। आगे चौबीस है कि नौ दो ग्यारह होना मुहावरे का अर्थ क्या है? तो इसका अर्थ होता है भाग जाना, तो चौबीस का ख सही है। पच्चीस क्वेश्चन है आपका कि जिस संज्ञा से नाप तौल वाली वस्तु का बोध हो उसे क्या कहते हैं? तो इसे हम द्रव्यवाचक कहते हैं। तो ये आपका देखिए अब आगे प्रश्न है आठ नंबर का एक सवाल है, इसमें कोई एक पर निबंध लिखना है। पर्यावरण संरक्षण हो गया, कोरोना वायरस हो गया, नशा मुक्ति हो गया, मेरे प्रिय कवि हो गया, महंगाई हो गया, इस पे आप एक निबंध लिख दीजिएगा, है ना। सब्जेक्टिव अब मैं बता रहा हूँ, आठ नंबर का आया हुआ है। आगे देखिए दो दो नंबर के चार सवाल हैं कि नहीं, है ना, चार सवा, दो सवाल का जवाब देना है चार चार नंबर के, दो अवतरणों की व्याख्या करना है, इसमें से किसी पर आप कर सकते हैं। आगे देखिए चार नंबर है क्वेश्चन, अपने पिता के पास पत्र लिखते हुए अपने छात्रावास के जीवन के बारे में बताएं, पाँच नंबर का सवाल है। और अपने प्राचार्य एक आवेदन पत्र लिखे जिसमें अनुपस्थिति दंड शुल्क माफ, इन दोनों में से कोई एक लिख दीजिए, आपको पाँच नंबर मिलेगा। आगे दो दो नंबर के प्रश्न है, है ना, पाँच गो जवाब देना है, तो दस नंबर इसमें से आप सवाल देख सकते हैं, दस गो सब टोटल सवाल है। आपको सवाल पढ़ लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसको याद कर लीजिए, इसी में से आपके प्रश्न आएंगे। और आगे तीन तीन नंबर के पांच सवाल है, इसमें से तीन उत्तर देना है। पलके हल्कू और मुन्नी के चरित्र की विशेषता, गांव के बच्चों की शिक्षा का निबंध, हरिशंकर परसाई के जीवन पर से भक्ति कालीन साहित्य के विभिन्न परिचय, ये इसको आपको पढ़ लेना है। और इसमें देखिए आगे है संक्षेपण करना है, चार नंबर का है, है ना, इसको संक्षेपण कर दीजिएगा, आपको चार नंबर मिलेगा। तो ये आपके सब्जेक्टिव प्रश्न हुए। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और जो भी स्टूडेंट इस वीडियो को देख रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि आप लोग प्लीज़ आपकी लाइक हमारी हौसला को बढ़ाती है, वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों साथियों और ग्रुपों में शेयर करें। अगर आप online mast classes पर पहली बार आए हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब करके बगल का घंटा भी क्लिक कर लेंगे ताकि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे, ठीक है। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और आपके लिए फ़ायदेमंद भी ये वीडियो होगा। आप सब ने इस वीडियो को अंत तक देखा, मैं आप सबका तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। थैंक्स। फिर मिलते हैं इसी तरह के शानदार और जानदार वीडियो के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए मैं सद्दाम हुसैन आप सबसे विदा लेता हूँ। जय हिंद, टाटा, बाय बाय।